नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मथुरा कला शैली के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने गांधार कला शैली के बारे में अध्ययन किया था। तो इन दोनों वीडियो को आप एक साथ देखिएगा और इनमें दोनों कलाओं में आप कंपेयर करिएगा, क्योंकि कई बार दोनों में तुलना पूछ लेते हैं। तो हम पढ़ते हैं मथुरा कला शैली। देखिएगा, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि मथुरा स्थित कहाँ पर है, ठीक है। तो प्राचीन इतिहास एवं संस्कृति का प्रमुख स्थल है मथुरा। ये कहाँ स्थित है? भगवान कृष्ण की जन्मभूमि मथुरा प्राचीन भारत की प्रसिद्ध नगरी थी। रामायण के अनुसार मधु नामक दैत्य ने इस नगर को स्थापित किया, इससे इसे मधुपुर कहा गया। महाभारत के समय मथुरा सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी, ठीक है। और महाजनपद काल हमने पूरा का पूरा अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो आप प्ले प्ले लिस्ट में जाके और देखिएगा। इस राज्य का उल्लेख ईसा पूर्व छठी शताब्दी के महाजनपदों में भी है। इस समय यहाँ का शासक अवंतीपुत्र, जिसे अवंतीपुत्तो भी कहा गया है, था, जिसने यहाँ बौद्ध धर्म का प्रचार करवाया था, ठीक है। मौर्य काल में यह नगर कृष्णोपासना का केंद्र था। मेगस्थनीज जिसे मेथोरा कहता था, तो मेगस्थनीज जब वह मथुरा को मेथोरा कहता था। तथा मेगस्थनीज के बारे में हमने पहले वीडियो बना दिया है, आप देखिएगा इसको भी। जैन साहित्य के बारे में भी पढ़ाया हमने आपको। तो जैन साहित्य में भी इस नगर की समृद्धि का वर्णन है। शुंगों के समय में यह प्रसिद्ध नगर था। गार्गी संहिता के अनुसार यवनों ने इसे जीता, तत्पश्चात यहाँ शक क्षत्रपों ने शासन किया। महाक्षत्रप सोडास का लेख यहाँ मिलता है। उसने यहाँ एक सिंह शीर्ष स्तंभ निर्मित करवाया था। कुषाण काल में यहाँ कला की एक स्वतंत्र शैली विकसित हुई, जिसके अंतर्गत बुद्ध तथा बोधिसत्व मूर्तियों का निर्माण हुआ। कनिष्क के शासन का पश्चिमी केंद्र यहाँ था, जहाँ का शासक महाक्षत्रप खरपलान था। विम कडफिसेस तथा कनिष्क की मूर्तियां भी मथुरा से मिलती हैं। गुप्तकाल में मथुरा प्रसिद्ध स्थान रहा। यहाँ हिंदू तथा बौद्ध प्रतिमाओं का निर्माण हुआ। फाहियान के अनुसार यहाँ 20 विहार थे, जिनमें 3000 भिक्षु निवास करते थे। मथुरा से गुप्तकाल की एक सुंदर बुद्ध प्रतिमा प्राप्त हुई है। यह विदेशी प्रभाव से पूर्णतया मुक्त है। गुप्तकाल के पश्चात इस नगर का गौरव समाप्त हो गया। ह्वेनसांग ने यहाँ के स्मारकों को उजड़ा हुआ पाया था। मुस्लिम आक्रमण में इस नगर को विशेष क्षति पहुंची तथा मंदिरों को ध्वस्त किया गया। संप्रति मथुरा हिंदू श्रद्धालुओं की भक्ति का एक प्रमुख महत्वपूर्ण केंद्र है। मथुरा कला शैली का इतिहास देखिएगा।
कुषाण काल में मथुरा भी कला का प्रमुख केंद्र था, ठीक है, जहां अनेक स्तूपों, विहारों तथा मूर्तियों का निर्माण करवाया गया था। इस समय तक शिल्पकारों एवं मूर्ति निर्माण के लिए मथुरा के कलाकार दूर दूर तक प्रख्यात हो चुके थे। यहाँ से अनेक हिंदू, बौद्ध एवं जैन मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं। इनमें अधिकांशतः कुषाण युग की हैं। मथुरा की बौद्ध मूर्तियाँ गंधार से सर्वथा स्वतंत्र थी तथा उनका आधार मूल रूप से भारतीय था, ठीक है। तो जो मथुरा शैलियाँ हैं, जो कला शैली है, इसका तो मुख्य आधार है वह भारतीय है तथा गंधार जो शैली थी उसका मुख्य आधार विदेशी था, ठीक है। मथुरा से बुद्ध एवं बोधिसत्वों की खड़ी तथा बैठी मुद्रा में बनी हुई मूर्तियां मिली हैं। उनके व्यक्तित्व में चक्रवर्ती तथा योगी दोनों का ही आदर्श देखने को मिलता है। बुद्ध मूर्तियों में कटरा से प्राप्त मूर्ति विशेष रूप से उल्लेखनीय है, जिसे चौकी पर उत्कीर्ण लेख में बोधिसत्व की संज्ञा दी गई है। इसमें बुद्ध को भिक्षु वेश धारण किए हुए दिखाया गया है। वे बोधिसत्व के नीचे सिंहासन पर विराजमान हैं तथा उनका दायां हाथ अभय मुद्रा में ऊपर उठा हुआ है। उनकी हथेली तथा तलुओं पर धर्म चक्र तथा चित्री रत्न के चिन्ह बनाए गए हैं। बुद्ध के पीछे वृत्ताकार प्रभा मंडल प्रदर्शित किया गया है। अभय मुद्रा में आसीन बुद्ध की एक मूर्ति अन्य अन्योर से मिली है, जिसे बोधिसत्व की संज्ञा दी गई है। इस पर कनिष्क संवत इक्यावन अर्थात एक सौ उनतीस ईस्वी की तिथि अंकित है। बुद्ध के अलावा मैत्रेय, काश्यप, अवलोकितेश्वर आदि बोधिसत्व मूर्तियां भी मथुरा से प्राप्त हुई हैं। मैत्रेय भविष्य में अवतार लेने वाले बुद्ध हैं, ठीक है। मथुरा शैली में कनिष्क की एक सिर रहित मूर्ति मिली है, जिस पर राजाधिराज देवपुत्रो कनिष्क को अंकित है। यह खड़ी मुद्रा में है तथा पाँच फुट सात इंच ऊंची है। राजा घुटने तक कोट पहने हुए हैं। उसके पैरों में भारी जूते हैं। दायां हाथ गद्दा पर टिका है तथा वह बाएं हाथ से तलवार की मुठिया पकड़े हुए हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जो सिर रहित जो मथुरा से एक मूर्ति मिली है वह कि कौन से शासक है? वह कुषाण शासक कनिष्क प्रथम की है। कला की दृष्टि से प्रतिमा उच्च कोटि की है, जिसमें मूर्तिकार को सम्राट की पाषाण मूर्ति बनाने में सफलता प्राप्त हुई है। इस मूर्ति पर यूनानी प्रभाव दिखाई देता है।
इस शैली में दूसरी मूर्ति वेम तक्सम अर्थात विम कैडफिसेस की है, जो सिंहासनासीन है। सिंहासन के आगे दोनों ओर दो सिंहों की आकृतियां हैं। सम्राट नक्काशीदार कामदानी सम्राट ओढ़े सोल सॉरी सम्राट कामदानी ओढ़े हुए हैं। इसके नीचे छोटी कोट तथा पैरों में जूते दिखाए गए हैं। शिल्प की दृष्टि से इसे सम्राट का यथार्थ रूपांकन कहा जा सकता है। यह मूर्ति भी यूनानी प्रभाव से प्रभावित है। मथुरा शैली में बुद्ध बोधिसत्व मूर्तियों के अलावा हिंदू तथा जैनियों की मूर्तियों का भी निर्माण किया गया है। हिंदू देवताओं में विष्णु, सूर्य, शिव, कुबेर, नाग, यक्ष की पाषाण प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं, जो अत्यंत ही सुंदर एवं कलापूर्ण हैं। मथुरा तथा उसके समीपवर्ती क्षेत्रों से अब तक 40 से भी अधिक विष्णु मूर्तियां प्राप्त हो चुकी हैं। ये मूर्तियां चतुर्भुजी हैं। इनके तीन हाथ में शंख, चक्र, गदा दिखाया गया है और चौथा हाथ चौथा हाथ अभय मुद्रा में ऊपर उठा हुआ है। इनकी बनावट बोधिसत्व मैत्रेय की मूर्तियों जैसी है। उल्लेखनीय है कि विष्णु का लोकप्रिय प्रतीक पद्म मथुरा की कुषाणकालीन मूर्तियों में नहीं मिलता। शिवलिंग भी मथुरा कला शैली में मिले हैं अर्धनारीश्वर रूप में, जिसमें आधा भाग शिव तथा आधा भाग पार्वती का है। शिव की मूर्ति प्रथम बार इस काल में मथुरा में तैयार की गई थी। शिव की विविध रूपों वाली मूर्तियां कलात्मक दृष्टि से काफी सुंदर हैं। मथुरा कला में सूर्य प्रतिमाओं का भी निर्माण किया गया। ईरानी प्रभाव के कारण उन्हें सर्वथा भिन्न प्रकार से तैयार किया गया है। मानव रूप में सूर्य को लंबी कोट, पतलून तथा बूट पहने हुए दो या चार घोड़ों के रथ पर सवार दिखाया गया है। उनके सिर पर गोल टोपी, कंधों पर लहराते केस तथा मुंह पर नुकीली मूछें दिखाई गई हैं। इसी प्रकार की वेशभूषा कुषाण राजाओं की मूर्तियों में देखने को मिलती है। यह ईरानी परंपरा है। जैन मूर्तियों एवं आयाग पट। तो मथुरा तथा उसके समीप उसके सीमावर्ती भाग से जैन तीर्थंकरों की पाषाण प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं, जो अत्यंत सुंदर एवं कलापूर्ण हैं। जैन मूर्तियां दो प्रकार की हैं। खड़ी मूर्तियां जो कायोत्तर कायोत्सर्ग मुद्रा में हैं और बैठी हुई मूर्तियां जो पद्मासन मुद्रा में हैं। ठीक है, खड़ी मुद्रा की मूर्तियां पूर्णतया नग्न हैं। उनकी भुजाएं घुटनों के नीचे तक फैली हुई हैं तथा बाहों के बीच के स्पुंज बनाया गया है। बैठी हुई मूर्तियां ध्यान मुद्रा में हैं तथा उनकी दृष्टि नासिका के अग्रभाग पर केंद्रित है। इनके आसन के सामने बीच में धर्म चक्र तथा पार्श्व भाग में सिंह बनाए गए हैं। कुछ प्रतिमाओं के सिर के पीछे गोल अलंकृत प्रभामंडल मिलता है। तीर्थ, तीर्थंकर प्रतिमाओं के वक्ष स्थल पर श्रीवत्स का पवित्र मांगलिक चिन्ह अंकित है। इनकी चौकी पर लेख भी उत्कीर्ण है, जिनसे उनकी पहचान की जा सकती है। तीर्थंकर प्रतिमाओं के अतिरिक्त कंकाली टीला से आयाग पट अथवा पूजा पट मिलते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मथुरा के कलाकारों का दृष्टिकोण असांप्रदायिक था और उन्होंने बौद्ध, जैन तथा हिंदू धर्म सभी के लिए उपयोगी प्रतिमाओं को को प्रस्तुत किया। यहाँ की बनी मूर्तियाँ सारनाथ, श्रावस्ती तथा अन्य केंद्रों में गई। मथुरा की कलाकृतियाँ वैदेशिक प्रभाव से मुक्त हैं तथा इस कला में भरहुत और सांची की प्राचीन भारतीय कला को ही आगे बढ़ाया गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने मथुरा कला शैली के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में हम आपको गुप्त काल के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।